Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के लिए नवरात्रि स्पेशल थाली लेकर आई हूँ जो कि बहुत जल्दी बन जाती है। तो चलिए देख लेते हैं कि इस थाली में मैंने क्या क्या बनाया है। और इस थाली में मैंने बनाया है बादाम का हलवा है, साथ में यहाँ पे बटर पनीर मसाला बनाया है और साबूदाना की टिक्की है और मखाना के लड्डू है जो कि बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। संघाड़े के आटे की रोटी है और साथ में मखाना की सब्ज़ी बनाई है। तो ये थाली बहुत जल्दी बन जाती है और बहुत अच्छी भी बनती है खाने में। तो चलिए देख लेते हैं इसको मैंने किस तरह से बनाया है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे मीठे से। तो मीठे में हम बनाएंगे मखाना के लड्डू जो कि बहुत जल्दी बन जाते हैं और बहुत टेस्टी भी बनते हैं। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 2 चम्मच लिए हैं देसी घी के और हाफ कप लिया है कैश्यू और बादाम का। इनको रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट किए हुए कैश्यू और बादाम का जो टेस्ट आता है बहुत ही अच्छा होता है। तो सेम फ्राई पैन में मैं लूँगी 1 कप डेसिकेटेड कोकोनट का और इसको भी मैं रोस्ट कर लूँगी। तो इसको 30 सेकंड के लिए ही रोस्ट करें क्योंकि ये डेसिकेटेड कोकोनट बहुत जल्दी जो है रोस्ट हो जाता है। तो इसको भी मैं सेम प्लेट में निकाल लूँगी। तो उसी के बाद सेम फ्राई पैन में मैं 3 से 4 चम्मच लूँगी देसी घी के और 2 कप लूँगी मखाने के और इसको भी मैं अच्छी तरह से रोस्ट कर लूँगी। तो इसको रोस्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसको किस तरह से रोस्ट हुए कि नहीं चेक करने के लिए 2 मिनट इसको रोस्ट करने के बाद आप एक मखाने को पकड़ के देखिए, अगर वो अच्छी तरह से टूट जाता है, क्रैक हो जाता है, तो हमारे मखाने बहुत जल्दी जो है रोस्ट हो चुके हैं। तो अभी मैंने यहाँ पे चेक किया था 2 मिनट के बाद, तो अभी ये रोस्ट नहीं हुआ है। तो 1 मिनट के लिए मैं इसको फिर से रोस्ट कर लूँगी और इसको सेम प्लेट में निकाल लूँगी। तो यहाँ पे मैंने हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा चीनी ली है, तो आप चीनी कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। सारी चीज़ों को मैं मिक्सी में चलाकर इसका पाउडर बना लूँगी। तो इसके बाद इसमें मैंने 2 टेबलस्पून डाले हैं देसी घी के। तो अगर आपको देसी घी ज़्यादा पसंद है तो यहाँ पे आप 4 टेबलस्पून देसी घी के डाल लीजिए। यहाँ पे मैंने 2 टेबलस्पून देसी घी के और 2 टेबलस्पून डाले हैं दूध के। और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद हम इसके लड्डू बना लेंगे। तो ये लड्डू खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। तो इसको मैंने गार्निश किया है पिस्ताशियो के साथ। तो आप भी इन लड्डू को ज़रूर बना के खाइएगा इन नवरात्रों में, ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत जल्दी बन जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की थाली की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, जो अगली रेसिपी है वो है बादाम का हलवा। ये भी बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत हेल्दी होता है। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 1 कप बादाम का लिया था, जिसको मैंने गर्म पानी में 10 मिनट भिगो कर रखा था और इसकी मैंने स्किन को पील कर दिया है और इसको मैंने ब्लेंडर में डाल दिया है। और इसमें मैंने 1 कप बादाम में 2 कप दूध के डाले हैं। मेजरमेंट एक ही कप से मैंने किया है और इसको मैंने फ्राई पैन में डाल दिया है। जो आप फ्राई पैन यूज़ करें वो नॉन स्टिक का ही करें। तो इसको अच्छी तरह से हम लगातार चलाते हुए 5 से 6 मिनट तक हिलाएंगे। जो हलवा होता है बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, बट इसको थोड़ी सी इसमें मेहनत लगती है।
पर ये खाने में और हेल्दी भी बहुत होता है, तो थोड़ी सी मेहनत ज़रूर कीजिएगा। तो इसको लगातार चलाना है। 5 से 6 मिनट के बाद आप देखो कि बहुत ही अच्छे से ये गाढ़ा हो जाएगा और बादाम हमारे इस तरह से बहुत जल्दी पक जाते हैं, अच्छी तरह से इसमें कच्चापन चला जाता है। तो इसके बाद इसमें मैं 2 से 3 टेबलस्पून यहाँ पे देसी घी के डालूंगी और इसको भी 1 से 2 मिनट तक अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। इसमें देसी घी का जो टेस्ट आता है बहुत ही अच्छा आता है। तो इसके बाद यहाँ पे मैंने हाफ कप लिया है शुगर का। शुगर आप कम या ज़्यादा ले सकते हैं। और शुगर डालने के बाद आप देखोगे बहुत ही अच्छा मैजिक होगा कि शुगर जो है मेल्ट हो जाएगी और इसके बाद जो हमारे हलवे का कलर है वो भी बहुत ही अच्छा हो जाएगा। ये हलवा लगता है जैसे सूजी का हलवा होता है, बट ये बादाम का हलवा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और हेल्दी भी होता है। पर इसको आपको लगातार चलाना है। देखिए लगातार चलाते हुए मुझे 5 से 6 मिनट हो गए हैं और ये हमारा जो हलवा है बनकर तैयार हो गया है। इसने कढ़ाई को छोड़ दिया है और ये बहुत ही ज़्यादा इसकी खुशबू बहुत ही ज़्यादा आ रही है। तो आप इस हलवे को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चों को तो ये बहुत ही अच्छा लगेगा क्योंकि ये बहुत हेल्दी भी है। तो देखिए अभी इसने कढ़ाई को छोड़ दिया, हमारा हलवा बनकर तैयार हो गया है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो जो अगली रेसिपी है वो हम बनाएंगे मखाना और कैशू की सब्ज़ी, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्दी और बहुत टेस्टी बनती है। जिसको बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 2 टेबलस्पून लिए हैं देसी घी के और इसमें मैंने 10 से 15 कैशू को रोस्ट कर लिया है। और सेम फ्राई पैन में मैंने 2 कप मखाने को अच्छी तरह से रोस्ट कर लेना है। रोस्ट करने के बाद इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो इसके बाद हम मसाला बनाएंगे। मसाला बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 3 टमाटर लिए हैं। ग्रीन चिल्ली आप कम या ज़्यादा ले सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे मैंने लिया है जिंजर। इसको मिक्सी में चलाकर इसका प्यूरी बना लेंगे। इसके साथ मैंने 15 से 20 कैश्यू और 1 टेबलस्पून पॉपी सीड का खसखस का भिगो कर रख लिया था। दोनों को मैंने अलग से मिक्सी में चलाकर प्यूरी बनाकर रख लिया है। सेम फ्राई पैन में मैं लूँगी 3 से 4 चम्मच देसी घी के, उसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे 1 टीस्पून और इसको अच्छी तरह से क्रैक होने देंगे। इसके बाद यहाँ पे मैंने टमाटो, ग्रीन चिल्ली और जिंजर की प्यूरी बनाई है वो डाल दी है। इसमें भी डाला है सेंधा नमक और साथ में ब्लैक पेपर और थोड़ा सा हल्दी का पाउडर। अगर आप हल्दी व्रत में नहीं खाते तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। तो इसके बाद इसको लगातार चलाना है 5 मिनट के लिए। तो मसाला पकाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। मसाले को तब तक पकाना है जब तक ये घी को छोड़ ना दे। इससे हमारी जो सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। अभी जो टमाटर है उसने घी को छोड़ दिया है, तो इसमें जो हमने कैश्यू और खसखस को रखा था वो उसका मिक्सर डाल देंगे। साथ में 1 कप यहाँ पे मैंने डाल दिया है पानी का, क्योंकि जब हम मखाना डालेंगे तो मखाना पानी को सोख लेता है, तो पानी आप उसी हिसाब से डालिएगा। तो इसको ढककर इसको एक बॉयल आने देंगे। जब करी में एक बॉयल आ जाएगा तो अब मैं इसमें डाल दूंगी जो हमने मखाने को रोस्ट करके रखा था वो, और साथ में कैश्यू भी डाल दूंगी और इसको अच्छी तरह से कर लेंगे मिक्स। तो इसके बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा कोरिएंडर और इसके बाद इसको ढककर मैं 3 से 4 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाऊंगी। तो ये जो मखाना की सब्ज़ी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप इस तरह से इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो हमारी मखाना की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। तो इसको गार्निश मैंने थोड़ी सी क्रीम के साथ किया है। तो इस तरह से आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये भी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो अब मैं बनाऊंगी साबूदाना की टिक्की, जो कि बहुत जल्दी बन जाती है। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 2 बॉयल पटैटोस लिए हैं और हाफ कप साबूदानों को 3 से 4 घंटे पानी में भिगोकर पानी ड्रेन कर लिया है। 1 कप यहाँ पे मैंने कैशू का पाउडर बना लिया है। आप यहाँ पर पीनट का पाउडर भी ले सकते हैं, ये बाइंडिंग में काम आएगा। तो यहाँ पे मैंने लिया है नमक, थोड़ी सी काली मिर्च और साथ में थोड़ा सी ग्रीन चिल्ली ले लीजिए या रेड चिल्ली पाउडर ले लीजिए और धनिया के पत्ते जिसको मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इन टिक्कियों में बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करना है। इसी तरह से बहुत अच्छी तरह से बाइंड हो जाएंगी, मिक्स हो जाएंगी। तो इसके बाद हाथ में थोड़ा सा घी लगाएं और इसको टिक्के की शेप दे देनी है। तो सभी टिक्कियाँ मैंने बना ली है और ऑयल को मैंने गर्म कर लिया है। पहले ऑयल को अच्छी तरह से गर्म कर ले हाई फ्लेम पर, उसके बाद फ्लेम को मीडियम टू हाई कर लीजिए। और टिक्कियाँ जब भी आप डालें 1 मिनट टिक्कियों को मत छेड़े, नहीं तो हमारी टिक्कियाँ टूट सकती हैं। तो सभी टिक्कियों को गोल्डन ब्राउन होने तक आप फ्राई कर लीजिए। ये टिक्कियाँ खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत जल्दी बन जाती हैं। तो आप इन नवरात्रों में इन टिक्कियों को ज़रूर बनाइएगा। तो अगर आपको आज का रेसिपी, आज की थाली अच्छी लग रही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो इन टिक्कियों को आप पुदीने की चटनी, धनिए की चटनी और साथ में मैं इसको इमली और खजूर की चटनी के साथ सर्व करूंगी। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अब मैं बनाऊंगी पनीर मसाला, जो कि बहुत जल्दी और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो जिसको बनाने के लिए सबसे पहले प्यूरी बनाएंगे। टमाटर लिया है 2, थोड़ा सा जिंजर लिया है, इसको मैंने प्यूरी बना ली है। तो एक फ्राई पैन में मैंने लिया है 2 टेबलस्पून देसी घी के और 1 टेबलस्पून डाला है जीरे का। जब जीरा अच्छी तरह से क्रैक हो जाएगा तो इसमें मैं प्यूरी को डाल दूंगी और इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसमें हम मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने डाला है सेंधा नमक, थोड़ी सी काली मिर्च, हल्दी का पाउडर और साथ में डालूंगी रेड चिली फ्लेक्स। तो अगर आप रेड चिली फ्लेक्स या हल्दी व्रत में नहीं खाते तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। तो इसको अच्छी तरह से पकाना है। मसाला पकाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मसाले को तब तक पकाएंगे जब तक ये घी को छोड़ नहीं देता। अगर हमारा मसाला बहुत अच्छा बना होगा तो हमारी सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसके बाद इसमें मैं थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल रही हूँ। अगर आप कसूरी मेथी नहीं खाते व्रत में तो आप स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप घर की फ्रेश मलाई का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने क्रीम का यूज़ किया है, 1 कप क्रीम का लिया है और इसको अच्छी तरह से कर देना है मिक्स।
तो इसके बाद इसमें मैं डालूँगी 1 कप क्यूब्स में कटा हुआ पनीर, फ्रेश पनीर है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। तो इसके बाद यहाँ पे मैंने डाले हैं ग्रीन चिल्ली, मैंने साबुत डाली है, आप काट के भी डाल सकते हैं, और थोड़े से कोरिएंडर जिसको मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। और इसके बाद इसको ढक कर हम 3 से 4 मिनट तक पका लेंगे। तो अभी आप देखिए कितना अच्छा कलर आया है, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अब मैं बनाऊंगी सिंघाड़े के आटे की रोटी, जिसको बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक उबला हुआ आलू लिया है और थोड़े से कोरिएंडर के लीव्स लिए हैं और साथ में मैंने यहाँ पे हाफ कप ले लिया है सिंघाड़े का आटा और थोड़ा सा नमक डाला है, थोड़ी सी इसमें काली मिर्च डाली है और सभी चीज़ों को कर देना है अच्छी तरह से मिक्स। इसमें बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करना है, इसी तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे। तो इस रोटी को आप आराम से दही के साथ खा सकते हैं नवरात्रों में, जो कि एक हेल्दी होती है और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही जल्दी बन जाती है, बहुत सॉफ्ट बनती है। आप इस तरह से इसकी टिक्कियाँ भी बना सकते हैं, पर मैं इसकी रोटी बनाऊंगी। आटे को आप अच्छी तरह से मल लीजिए, गूंद लीजिए। उसके बाद थोड़ा सा सिंघाड़े का आटा ही लूँगी, तो इसमें मैं 2 पेड़े बना लूँगी इक्वल साइज़ के, और थोड़ा एक पेड़े को मैं सिंघाड़े के आटे में रोल करूँगी और उसके बाद जिस तरह से हम रोटी को बेलते हैं उसी तरह से इसको बेल लेंगे। और इसके बाद हम जिस तरह से रोटी को बनाते हैं उसी तरह से बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज के वीडियो की रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा और बेल बटन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल पाए। तो फ्रेंड्स, इस रोटी को हम दोनों तरफ से अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे। जिस तरह से हम रोटी को बनाते हैं उसी तरह से दोनों तरफ से हम इसको गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये रोटी देखिए बहुत अच्छी बनी है, आप इसको दही के साथ भी खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली रेसिपी में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।